राजधानी में सिकल सेल संस्थान छत्तीसगढ़ के भवन का निर्माण का भूमि पूजन किया गया। स्वास्थ्य मंत्री अजय चंद्राकर और कृषि मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने इस भवन के निर्माण की आधारशिला रखी है। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में सिकल सेल से जुड़े मरीजों की संख्या कुल आबादी की 10 फीसदी है, लिहाजा ये हाईटेक अस्पताल भवन के मरीजों को राहत देने वाला होगा। सिकल सेल संस्थान छत्तीसगढ़ के भवन निर्माण के लिए सोमवार को भूमि पूजन किया गया। इस भूमि पूजन समारोह में स्वास्थ्य मंत्री अजय चंद्राकर और स्थानीय विधायक और मंत्री बृजमोहन अग्रवाल भी मौजूद रहे। चार करोड़ की लागत से बन रहे इस हाईटेक अस्पताल भवन का निर्माण एक साल के अंदर किया जाएगा। इस नए सिकल सेल अस्पताल परिसर का क्षेत्रफल 6160 वर्ग मीटर है, जिसके निर्माण के लिए Chhattisgarh medical services corporation limited द्वारा निर्माण कार्य में सहयोग करेगा। सिकल सेल संस्थान राज्य का ऐसा चिकित्सालय है जहां किसी भी प्रकार का कैश काउंटर नहीं है। संस्थान में सिकल सेल रोगियों की समस्त जांच और उपचार के साथ दवाइयां भी निःशुल्क दी जाती है। इस भूमि पूजन के अवसर पर कृषि मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि जागरूकता के अभाव में सिकल सेल का रोग छत्तीसगढ़ में लगातार बढ़ रहा है। सरकार ने इस पर रोग के निदान के लिए शोध करने की पहल पर विचार कर रही है, साथ ही जागरूकता कार्यक्रम भी चलाई जा रही है।
आज एक बहुत अच्छी बात है कि छत्तीसगढ़ में जो बीमारी सबसे ज़्यादा लोगों में है, उस बीमारी सिकल सेल के इलाज के लिए एक सुपर स्पेशलिटी संस्थान का आज यहाँ पर उद्घाटन हुआ है। साथ में तीस बिस्तर के अस्पताल का भी शिलान्यास हुआ है और ये इस बीमारी की रोकथाम के साथ साथ इलाज के लिए भी काम करेगा। मैं स्वास्थ्य विभाग को इसके लिए बधाई और शुभकामनाएं देता हूं और इस बात की उम्मीद करता हूं कि ये संस्थान आने वाले समय पर इस बीमारी को छत्तीसगढ़ से उन्मूलन के लिए पूरी तरह कोशिश करेगा।
संस्थान के डॉक्टर अरविंद नेरल ने बताया कि छत्तीसगढ़ में कुल आबादी के 10 प्रतिशत से ज्यादा मरीज इस रोग से पाए जाते हैं। डॉक्टर नेरल ने बताया कि 19,000 से ज्यादा मरीजों की जांच की गई है। वहीं प्रदेश में सिकल सेल के मरीजों का आंकड़ा तकरीबन ढाई लाख तक पहुंच गया है, जिस पर संस्थान और सरकार दोनों मिलकर काम कर रही है।
इस संस्थान में भी किसी भी मरीज़ से किसी तरह का इवन पंजीयन शुल्क भी नहीं लिया जाता। सभी चीज़ें यहाँ पे निःशुल्क मुहैया कराई जाती है और जिससे यहाँ के सिकल सेल के मरीजों में काफ़ी उम्मीदें जगी हैं और उनका जीवन स्तर काफ़ी हद तक सुधरा है, उनकी जीवन की लाइफ काफ़ी बढ़ी हुई है। तो ये संस्थान आगे चल के हीमोग्लोबिनोपैथीज़ की जो बीमारी होती हैं, जिसमें थैलेसीमिया भी है, हीमोफीलिया है, दूसरी हीमोग्लोबिनोपैथीज़ की जैसी बीमारियाँ हैं, उन सब के निदान के लिए, उनके डायग्नोसिस के लिए, उनके रिसर्च के लिए और उसमें शोध कार्यों के लिए संस्थान काफ़ी हद तक काम करेगी। और यहाँ के मेडिकल ऑफिसर्स के लिए, टेक्नीशियंस के लिए और काउंसलर्स के लिए ट्रेनिंग की भी यहाँ व्यवस्था जा, की जाती है, जो इस बीमारी को आने वाली जनरेशन में रोकने में काफ़ी मदद करेगी।
इस भूमि पूजन कार्यक्रम में स्वास्थ्य मंत्री अजय चंद्राकर और मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने 30 बच्चों को सिकल सेल किट दिया। ये बच्चे इस बीमारी से ग्रसित हैं, जिन्हें इस किट का वितरण किया गया। उनके लिए उपयोगी दवाइयां और जरूरत की कुछ चीजें दी गई है। गौरतलब है कि सिकल सेल संस्थान द्वारा राज्य के प्रत्येक स्थान तक सिकल सेल रोगी संबंधी जानकारी पहुंचाने के उद्देश्य से कई महत्वपूर्ण योजनाएं चलाई जा रही है। संस्थान सिकल सेल के रोकथाम और जन जागरूकता के विभिन्न कार्य योजना पर गांव-गांव तक पहुंचती है। देश टीवी के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।